हेलो गाइस, आप देख रहे हैं SK11 EXPERT का यूट्यूब चैनल और आज के इस वीडियो में हम यहां पर बात करने वाले हैं जो आपको वुमेन सुपर स्मैश टी ट्वेंटी का जो सातवां मैच कल खेला जाता दिखेगा, यहां पर Central Hinds women versus Canterbury Magician women के बीच में। इस मैच के बारे में गाइस हम आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं। फुल प्रीव्यू गाइस आपको इस वीडियो में मिलने वाला है, यानी कि इस मैच की पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। तो आप गाइस वीडियो में बने रहें और वीडियो को पूरा देखते रहें। बाकी वीडियो को स्टार्ट करने से पहले सबसे इंपॉर्टेंट बात, इस मैच की फाइनल टीम अपडेट आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी। तो अगर आप अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन नहीं हुए हैं तो गाइस मैं आप सभी को बता दूं, आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप उस लिंक पर क्लिक कर कर हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर सकते हैं। बाई चांस अगर डिस्क्रिप्शन वाला लिंक काम ना करे तो आपको अपने टेलीग्राम में जाना है, सिंपली सर्च करना है at the rate S K eleven expert, आप कैपिटल लेटर में सर्च करिएगा। उसके बाद गाइस आपको हमारा टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा ओरिजिनल वाला, जिसमें ऑलरेडी छत्तीस सौ से ज़्यादा लोग ज्वाइन हो चुके हैं। तो आप ज़्यादा लेट ना करें, जितना जल्दी हो सके गाइस हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर ले, ठीक है। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा वीडियो पे, और आप यहाँ पर अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइज़ आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, ठीक है, और बेल आइकन को भी ऑन कर सकते हैं, तभी जाकर आपको आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलेगी। अब चलिए गाइज़ इस वीडियो को मैं यहाँ पर स्टार्ट करता हूँ। सबसे पहले सेंट्रल हिंड्स वुमेन पर आते हैं। तो गाइज़ इनके तरफ से मुझे नहीं लगता यहाँ पर जो लास्ट मैच में प्लेइंग इलेवन खेला था वही मुझे ही लगता है खेलता दिखना चाहिए। बाई चांस एक चेंज हो सकता है, मेलिसा हैंसन या फिर आसुति कुमार में से किसी एक को ऑसियन बार्लेट की जगह मौका मिल सकता है, क्योंकि ऑसी यहाँ पर बार्लेट को लास्ट मैच में कुछ भी करने का मौका नहीं मिला था, ना ही बैटिंग ना ही बॉलिंग, तो ये चेंज हो सकता है। बाकी मुझे लग, नहीं लगता ज़्यादा चेंजेस प्लेइंग इलेवन में होने वाले हैं, ठीक है। तो इनके लिए गाइस नटालिया डॉट इनकी विकेट कीपर बैटर ओपनिंग करी है इमली यहाँ पर सुनीघम के साथ। वन डाउन पर जेस वाटकिन है इनकी कैप्टन और सबसे मेन ऑलराउंडर। टू डाउन पर केट टॉमिल्सन है, थ्री डाउन पर है एम क्रेग, ठीक है। फोर डाउन पर है हन्ना रो, एक और टीम की इंपॉर्टेंट ऑलराउंडर। फाइव डाउन पर रोजी मेयर, इस टीम के सबसे इंपॉर्टेंट फास्ट बॉलर, साथ में कुछ रन्स भी कर सकती है। सिक्स डाउन पर जॉर्जिया एटकिंसन है, ठीक है। फिर यहाँ पर बार्लेट है जो जो कि रिस्की रहेगी इस मैच में, इनकी जगह पर आसुति कुमार और हैंसन में से कोई एक खेल सकता है, ज़्यादा चांसेस हैंसन के मुझे लग रहा है, ठीक है। बाकी कॉलिडिया ग्रीन है और फ्लोरा डेवनशायर है, ठीक है। अब अगर फर्स्ट मैच के स्टैट्स पे फोकस करेंगे, ठीक है, तो यहाँ पर नटालिया डॉट हमेशा की तरह अच्छा खेली, हर साल हर सीजन ये टीम के लिए कंसिस्टेंट रहती है। 37 रन इन्होंने किए, सुनीघम जीरो, जेस वाटकिन सोलह, साथ में चार ओवर की बॉलिंग में एक विकेट, टॉमिल्सन जीरो, क्रेग अच्छा खेली 27, हन्ना रो दो रन ही लेकिन बॉलिंग अच्छी की, चार ओवर की बॉलिंग में दो विकेट। रोजी मरी मेयर काफ़ी महंगी गई, चार ओवर की बॉलिंग में चालीस रन दी लेकिन विकेट नहीं मिला। नॉर्मली गाइस ये टीम के सबसे इंपॉर्टेंट फास्ट बॉलर है और विकेट टेप विकेट टेकर भी है गाइस, ठीक है। न्यूजीलैंड वुमेन के लिए भी इनके पास खेलने का एक्सपीरियंस है, ठीक है। बाकी एटकिंसन एक ओवर की बॉलिंग में कोई विकेट नहीं, रन मात्र दो रन करके गई। यहाँ पर ग्रीन तीन ओवर की बॉलिंग में एक विकेट और डेवन साइड चार ओवर की बॉलिंग में कोई विकेट नहीं, ठीक है।
तो ये गाइस यहाँ पर फर्स्ट मैच का स्टैट्स था सेंट्रल हिंड्स वुमेन का, और ये पहला मैच हार कर आ रही है, ज़्यादा रन से नहीं हारी थी लेकिन फिर भी हार कर आ रही है। अब गाइस हम आगे बढ़ते हैं, ये यहाँ पर आप सेंट्रल हिंड्स वुमेन के हर एक प्लेयर का लास्ट सीजन का स्टैट्स देख सकते हैं। अगर आप लास्ट सीजन के स्टैट्स पर फोकस करेंगे तो इनके लिए जो टॉप रन स्कोरर थी लास्ट सीजन की वो एम क्रेग थी, दस मैच में इन्होंने एक सौ बिरासी रन किए थे बीस के एवरेज के साथ। नटालिया डॉट का आपको इसमें सबसे अच्छा एवरेज दिखेगा क्योंकि सबसे ज़्यादा कंसिस्टेंट प्लेयर वही है। लास्ट सीजन सात मैच में एक सौ इकहत्तर रन चौबीस के एवरेज के साथ। वाटकिन नौ मैच में एक सौ अड़सठ रन अठारह के एवरेज के साथ, लेकिन इनका स्ट्राइक रेट अच्छा था, ठीक है, ये तेजी में खेलना पसंद करती है। बाकी हन्ना रोथ तेईस के एवरेज के साथ दस मैच में एक सौ सैंतीस रन, एक्टिनसन दस मैच में एक सौ बारह चौदह के एवरेज के साथ, रोजी मैरी मेयर नौ मैच में अंठानवे रन चौदह के एवरेज के साथ, टॉमिल्सन छह मैच में अठहत्तर तेरह के एवरेज के साथ और सुनिंगम नौ मैच में उनहत्तर ग्यारह के एवरेज के साथ, ठीक है। बाकी विकेट्स में देखेंगे तो इनकी टॉप विकेट टेकर रोजी मैरी मायर थी, नौ मैचेस में इनके नाम पर बारह विकेट था। जेस वाटकिन के नौ मैच में नौ विकेट, ग्रीन के यहाँ पर दस मैच में सात विकेट, हन्ना रो दस मैच में पांच विकेट, हैंसन दस मैच में चार विकेट, बार्लेट यहाँ पर सात मैच में एक विकेट और एक्टिनसन दस मैच में एक विकेट, ठीक है। और यहाँ पर रोजमरी मेयर, वाटकिन, ग्रीन, हन्नारो, ये चारों यहाँ पर बॉलर्स लगभग हर मैच में चार ओवर डाल रही थी लास्ट सीजन, ठीक है। तो आप इनका ध्यान रखिएगा। तो गाइज इस टीम से अगर मैं इंपॉर्टेंट प्लेयर्स आपको बताऊं तो यहाँ पर नटालिया डॉट इंपॉर्टेंट है, वाटकिन इंपॉर्टेंट है, एम क्रेग इंपॉर्टेंट है, हन्ना रो इंपॉर्टेंट है, मेयर इंपॉर्टेंट है, ठीक है, और यहाँ पर एक ग्रीन अच्छी है, ठीक है। तो ये कुछ इनकी इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं, आप इनका सबसे ज़्यादा ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब चलिए गाइज हम दूसरी टीम सेंटरबरी वुमेन पर आते हैं। तो ये टीम गाइज काफ़ी अच्छा करी है टूर्नामेंट में, स्ट्रॉन्ग टीम है, दो में से दोनों मैचेस जीती है अपने कैप्टन सैथरवेट के बदौलत, ठीक है। और वैसे भी टीम काफ़ी अच्छी है। इनके लिए गाइज आपको के एंडरसन के साथ एन कॉक्स ओपनिंग करती मिलेगी, वन डाउन पर एल हक्स आएगी, टू डाउन पर सैथरवेट, थ्री डाउन पर आई शार्प, फोर डाउन पर यहाँ पर जॉर्डी डेन, फाइव डाउन पर आई यहाँ पर ए गिरकन, ठीक है, सिक्स डाउन पर लिया तहुहू, फिर इनके तीन बॉलर बैंक, सलेवन और एसम्यूसन। टीम चाहे तो इनके पास एक और काफ़ी अच्छी ऑलराउंडर सैवेज अवेलेबल है जो कि लास्ट मैच नहीं खेली थी, तो टीम चाहे तो इनको खिला सकती है गेरकिन या फिर गाइस एसम्यूसन को भी चाहे तो टीम ड्रॉप कर सकती है, ठीक है। मेरे हिसाब से गैरकन को ड्रॉप करके सैवेज को खिलाना चाहिए, ठीक है। अब देखते हैं टीम क्या करती है। अब बाकी गाइस दोनों मैचेस के स्टैट्स पे फोकस करेंगे तो एंडरसन फर्स्ट मैच अच्छा खेली बैटिंग से 34 रन करके गई, बॉलिंग अभी तक दो ओवर की की है दोनों मैचेस में, लेकिन विकेट नहीं मिला। नेट कॉक्स सेकंड मैच अच्छा खेली 21 रन करके गई, एल हक सेकंड मैच अच्छा खेली 26 रन करके गई, सैथरवेट दोनों मैच बहुत अच्छा खेली है 73 not out first match में, 50 not out second match में, साथ में इन्होंने दोनों मैचेस में पूरे चार चार ओवर की बॉलिंग की है और टोटल आठ ओवर की बॉलिंग में इनके नाम पर दो विकेट है। आई शार्प सत्रह, ठीक है, अच्छा खेली थी सेकंड सेकंड मैच में। जॉडी डेन की एक मैच में बैटिंग आई है जिसमें मात्र एक रन करके गई और बॉलिंग भी मात्र एक ओवर अभी तक मिला है। गेरकन दस रन फर्स्ट मैच में करके गई, लिया तहुहू बैटिंग से ज़्यादा भी मौका नहीं मिला, चार और सात not out ही कर पाई है, लेकिन अच्छी खासी फिनिशिंग करना जानती है। साथ में आठ ओवर की बॉलिंग में इनके नाम पर एक विकेट है। बैंक्स के नाम पर आठ ओवर की बॉलिंग में तीन विकेट, सलेवन आठ ओवर की बॉलिंग में तीन विकेट, एसम्यूसन चार ओवर की बॉलिंग में कोई विकेट नहीं, ठीक है। बाकी सैवेज फर्स्ट मैच खेली थी जिसमें ज़्यादा अच्छा इनको यूज नहीं हुआ था।
एक ओवर की बॉलिंग में इनको कोई विकेट नहीं मिला था, साथ में ये जीरो रन करके गई थी, ठीक है। तो ये गाइज आप यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, ये आप यहाँ पर सेंटरबरी मैजिशियन वुमेन के हर एक प्लेयर का लास्ट सीजन का स्टैट्स देख सकते हैं। अगर आप लास्ट सीजन के स्टैट्स पर फोकस करेंगे तो इनकी टॉप रन स्कोरर सथरवेट थी, इनके अलावा मैकी अच्छा खेली थी लेकिन मैकी अभी इंजर्ड है, ठीक है, तो अभी नहीं ध्यान देंगे उन पर। एनकॉक्स ठीक खेली थी, तहुहू का परफॉर्मेंस ठीक था, सैवेज का भी ठीक था गाइस। बाकी विकेट्स में देखेंगे टॉप विकेट टेकर इनकी बैंक्स थी, उसके अलावा गाइस अभी मैके तो इंजर्ड है, सैथरवेट के नाम पर विकेट था, सैवेज के नाम पर विकेट था, ठीक है, और तहुहू के नाम पर विकेट था, ठीक है। तो यही सब कुछ प्लेयर निकल कर आ रही है इनकी गाइस, तो आप इनका ध्यान रखिएगा। बाकी एक बार मैं इंपॉर्टेंट प्लेयर बता दूं सेंटरबरी वुमेन से, तो केट एंडरसन इंपॉर्टेंट है, उसके अलावा guys L Hughes important, N Cox important, Satterthwaite important, ठीक है, नीचे से तहुहू इंपॉर्टेंट, बैंक्स इंपॉर्टेंट और सलेवन इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो ये कुछ इनकी इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं गाइस, आप इनका सबसे ज़्यादा ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो गाइस इस मैच के रिलेटेड जितना भी डेटा स्टैट्स आपको जानना था सब कुछ मैंने एकदम अच्छे से डिटेल में आपको बता दिया है। तो होपफुली गाइस ये सारा डेटा आपको काफ़ी हेल्प करे, हेल्प करेगा खुद से टीम बनाने में। तो गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दें, एक लाइक बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है आपके लिए रेगुलर वीडियोज़ बनाने के लिए। साथ में आप वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर सकते हैं। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो किस चीज़ का वेट करेगा इस फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, तभी जाकर आपको आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलेगी, ठीक है। अब चलिए गाइज यहाँ पर हम अपनी ड्रीम इलेवन की टीम डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले गाइज यहाँ पर हम विकेट कीपर सेक्शन पर आएंगे, जहाँ पर आपको एन डॉट मिलेगी ओपनिंग पर, ठीक है, जो कि बहुत अच्छी प्लेयर है, हर साल कंसिस्टेंट रहती है। मेरे हिसाब से बेस्ट पिक आपके लिए यही है, तो मैं इनके साथ तो जरूर जाऊंगा। इस सीजन गाइज एल हक्स भी वन डाउन पर आकर खेल रही है, वैसे लास्ट सीजन तक काफ़ी नीचे खेलती थी, ठीक है, और परफॉर्मेंस भी लास्ट मैच में काफ़ी अच्छा रहा इनका, तो आप चाहे तो इनके साथ भी जा सकते हैं गाइज। लेकिन नंबर वन चॉइस मैं आपको एन डॉट दूंगा। अगर आपको सेकंड विकेट कीपर के साथ जाना हो तो आप एल हक्स के साथ भी जा सकते हैं, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बाकी अभी मैं बैटर सेक्शन पर आता हूँ, जहाँ पर केट एंडरसन काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक है, ओपनिंग पर है, साथ में ये टाइम आने पर ऑफ स्पिन बॉलिंग भी कर सकती है, ठीक है, काफ़ी अच्छी प्लेयर है, इनको लेना बनता है। फिर गाइस एम करेगा आपके पास नेक्स्ट नेक्स्ट ऑप्शन है, जो कि आपको टू डाउन पर मिलेगी, लास्ट सीजन की top run scorer Central Hinds women की, ठीक है, इस सीजन भी फर्स्ट मैच में अच्छा खेली, तो मैं इनको भी टीम में ले रहा हूँ। बाकी एन कॉक्स है ओपनिंग पर, ठीक है, तो इनको भी मैं टीम में अभी जगह दे रहा हूँ। डिसेंट सी प्लेयर है, ठीक ठाक सा खेल लेती है, आपको पंद्रह से बीस रन बना के दे देगी, लेकिन अच्छी पिक यही है गाइस ओपनिंग पर, तो मैं इनको ही लूंगा। बाकी एगो सुनिंगम है ओपनिंग पर, लेकिन कुछ खास उतनी नहीं करती है, ठीक है, इनसे बेटर है यहाँ पर एनकॉक्स, ठीक है। बाकी सुनिंगम को आप ले सकते हैं ग्रैंडली की कुछ टीम है अगर आपको लेना हो तो। टॉमिल्सन को मैं नहीं ज़्यादा रिकमेंड करूंगा, ठीक है। और नीचे से गाइज यहाँ पर ए गैरगन वैसे तो ओपनर है लेकिन काफ़ी नीचे खेल रही है, तो अभी हम इन पर बिल्कुल ध्यान नहीं देंगे। अब हम आगे बढ़ते हैं गाइस, ऑलराउंडर सेक्शन पर आते हैं, जहां पर आपको मिलेगी हन्ना रो, ठीक है, एमी सेथरवेट और जे वाटकिन, तीनों इंपॉर्टेंट ऑलराउंडर्स हैं, तीनों को गाइस आप अपनी टीम में ले लीजिए, तीनों आपके लिए बेस्ट पिक है, ठीक है। तीनों आपको चार चार ओवर बॉलिंग के साथ अच्छे खासे रन्स करती भी दिख जाएंगी, ठीक है। हन्ना रो थोड़ा बैटिंग में नीचे आएगी फोर डाउन पर, सैथरवेट लेकिन वन डाउन आएगी और वाटकिन भी वन डाउन आएगी, ठीक है। तो तीनों को लेकर जाना ही हमारे लिए बेटर रहेगा।
अब आते हैं बॉलिंग सेक्शन पर गाइस, जहां पर लिया तो तहुहू आपके लिए मस्ट पिक है, क्योंकि यह पूरा आपको चार ओवर की बॉलिंग भी देगी, साथ में आपको रन्स करके भी देगी अच्छी खासी, ठीक है। तो इनको हम सबसे पहले लेंगे। फिर गाइस आप सुलेमान को ले सकते हैं जो कि काफ़ी अच्छी बॉलर है, विकेटें निकालती है, ठीक है, पूरे चार ओवर आपको देगी। एक्टिंसन मैं नहीं सजेस्ट करूंगा क्योंकि ये ज़्यादा बॉलिंग नहीं करती है गाइस और बैटिंग करने भी सिक्स डाउन आती है, तो मैं नहीं सजेस्ट करूंगा। इनसे बेटर सी ग्रीन है जो कि आपके लिए अच्छी डिफरेंशियल बन सकती है, इनका सिलेक्शन थोड़ा कम है। बाकी एम हैंसन इस मैच में खेल सकती है जो कि डिसेंट प्लेयर है, खेलती है तो ग्रैंड लीग की कुछ टीमें ले सकते हैं। एस म्यूसन भी ठीक लेग स्पिनर, लेकिन परफॉर्मेंस अभी तक ज़्यादा नहीं आया इनका, तो इनको आप ग्रैंड लीग में ही रखिएगा, स्मॉल लीग पर ज़्यादा ध्यान नहीं देना है। एम बैंक्स लास्ट सीजन की भी टॉप विकेट टेकर और इस सीजन भी इनका परफॉर्मेंस अच्छा रहा है, तो इनको हम जरूर लेंगे अपनी टीम में। बाकी गाइज इस मैच की सबसे बड़ी जो गेम चेंजर है ना गाइज, वो रोजमरी मेयर है। इनका सिलेक्शन मात्र नौ परसेंट है, ट्रस्ट मी आपके लिए गेम चेंजर बन सकती है, बहुत कमाल की फास्ट बॉलर है, साथ में आपको फाइव डाउन रन्स करती भी दिखेगी। मैं अपनी टीम में हंड्रेड परसेंट लूंगा, यहाँ पर जनता ले या ना ले, लेकिन मैं जरूर लूंगा, ठीक है। ये मेरे लिए सेकंड पिक है। तो ये दोनों जो प्लेयर हैं तहुहू और मेयर, इन दोनों को गाइज लेना इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि दोनों बॉलिंग के साथ आपको रन्स भी करके दे सकती है, ठीक है। तो एक तरीके से ऑलराउंडर का रोल करेगी, ठीक है। अब नेक्स्ट मैं सलीवन को ले रहा हूँ और साथ में ले रहा हूँ यहाँ पर गाइज बैंक्स को। आपके पास एक और अच्छी बॉलर है सी ग्रीन, आपके लिए अच्छी डिफरेंशियल बन सकती है, आप इनको कंसिडर कर सकते हैं। ग्रैंड लीग में एसम्यूसन को ट्राई कर सकते हैं, हैंसन खेलती है तो आपके लिए वो ग्रैंड लीग की अच्छी बनेगी ऑप्शन, ठीक है। और ज़्यादा मैं किसी प्लेयर को सजेस्ट नहीं करूँगा गाइज, ठीक है। तो ये बन जाता है अभी के लिए हमारा टीम का प्रीव्यू। इसमें सीवीसी की बेस्ट ऑप्शन की बात करूं तो यहाँ पर कैप्टनसी के लिए तो बेस्ट ऑप्शन आपके पास सेथरवेट ही है गाइस, जिसका जिस यहाँ पर कैटेगरी की ये प्लेयर हैं गाइस, इनके इनके बिना इनके बिना आप किसी और को कैप्टन देने का सोच भी नहीं सकते, ठीक है। आपको वन डाउन के बैटिंग के साथ पूरे चार ओवर देगी, बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस रखती है न्यूजीलैंड वुमेन के लिए खेलने का, तो ये इनको तो हमें सिंपली कैप्टन करना अपना। वाइस कैप्टनसी की अगर मैं ऑप्शन की बात करूँ तो number one Jess Watkin, one down पर बैटिंग साथ में पूरे चार ओवर की बॉलिंग। सेकंड ऑप्शन हन्ना रो, जो कि आपको फोर डाउन पर बैटिंग साथ में पूरे चार ओवर की बॉलिंग, ठीक है। और अगर आपको थर्ड ऑप्शन चाहिए तो मैं यहाँ पर रिकमेंड कर सकता हूँ यहाँ पर तहु, ठीक है, जो कि आपको फोर से फाइव डाउन पर बैटिंग साथ में पूरे चार ओवर करके देगी, ठीक है। तो वीसी के आपके पास तीन ऑप्शन है, वाटकिन, हन्ना रो और तहुहू। ग्रैंड लीग टीम में आप यहाँ पर सीवीसी ट्राई कर सकते हैं मेयर को, जो कि आपके लिए बहुत अच्छी ग्रैंड लीग की सीवीसी के ऑप्शन रहेगी, और के एंडरसन को भी गाइस आप ग्रैंड लीग में सीवीसी कर सकते हैं ट्राई, ठीक है। तो इन दोनों प्लेयर का ध्यान रखिएगा, ये दोनों आपके लिए ग्रैंड लीग की टीम की काफ़ी अच्छी सीवीसी के ऑप्शन बन सकती है। अगर आप मुझसे पूछेंगे, मेरी कैप्टनसी अभी के लिए सैथरवेट के साथ है, वाइस कैप्टनसी वाटकिन के साथ। आपके पास हन्ना रो और तहुहू भी अच्छी डिफरेंशियल सीवीसी के ऑप्शन है, आप उनको भी कंसीडर कर सकते हैं। बाकी ग्रैंड लीग का ऑलरेडी बता चुका हूं, के एंडरसन और मेयर आपके लिए ग्रैंड लीग टीम की अच्छी सीवीसी के ऑप्शन रहने वाली है। तो ये बनता है गाइज अभी के लिए हमारा टीम का प्रीव्यू। इसमें डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट टीम में चेंजेस होने वाली है। फाइनल टीम अपडेट बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी। सो अगर आप अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन नहीं हुए तो मैं आपको एक बार फिर से रिमाइंड करा दूं, आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
आप उस लिंक पर जरूर यहाँ पर क्लिक करिएगा गाइस और हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। बाकी गाइस इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक बहुत कमाल की बैटिंग एप्लीकेशन 1WIN और एक बहुत कमाल की यूनिक फैंटेसी एप्लीकेशन फैनअड्डा का भी लिंक मिलेगा। दोनों काफ़ी कमाल की एप्लीकेशन है गाइस, दोनों में आप काफ़ी तगड़ी विनिंग कर सकते हैं। अगर आप अभी तक दोनों एप्लीकेशन में नहीं खेल रहे तो दोनों एप्लीकेशन का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जरूर चेकआउट करिएगा, ठीक है। तो बस गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही, बहुत जल्द मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।